अर्बन मतलब शहरी क्षेत्र है। अब आप बताइए ना भैया, कोई भी चीज़ अगर छोटा हो जाता है तो जेन्युइन है कि वो शहरी हो जाता है। जैसे दिल्ली इतना छोटा है, शहरी है। मुंबई इतना छोटा है, शहरी है। भैया पूरा महाराष्ट्र थोड़ी ना शहरी है, पूरा उत्तर प्रदेश शहरी है, नहीं है। चलिए अब आगे देखते हैं लोग। पेरू और बोलीविया के बारे में भी बताए थे, थोड़ा बहुत आप लोग को बताए थे कि नहीं बताए थे जी? जल्दी आइए, वीडियो नहीं शो हो रहा है, क्या नहीं चलेगा जी? और आपका वीडियो क्या नहीं शो होगा जी? हम खुद अपने मोबाइल में देख लेते हैं भैया, क्यों नहीं शो होगा? शो तो होना ही चाहिए। वीडियो शो नहीं हो रहा है क्या आपको? यहाँ तो शो हो रहा है, शो हो रहा है बाबू। अलीगढ़ में भी बुक मिलेगा, सब जगह बुक मिलेगा बाबू। न्यूमेरिकल्स के बुक हैं, उसको अच्छे से देखिएगा, वो समझ में आ जाएगा। हर जगह बुक मिलेगा, अभी आप लोग जाके ले लीजिए, वरना खत्म हो जाएगा। बाद में यूट्यूब पे बोलेंगे हम, तो यूट्यूब पर बोलेंगे तो खत्म हो जाएगा। चलिए ध्यान देते हैं यहाँ पर। अब इसके बाद ये देखिए, ये बोलीविया देश था, ये बोलीविया है, बोलीविया नामक देश है। बोलीविया की राजधानी लापाज है, जो सबसे ऊंची राजधानी है क्योंकि ये पहाड़ पर स्थित है। बोलीविया स्थलबद्ध देश है, ये लैंडलॉक कंट्री है। अब देखिए लैंडलॉक कंट्री, इधर एक परगवे, परगवे भी लैंडलॉक कंट्री है, ये बोलीविया और परगवे यहाँ तक तो हो गए थे। अब हम आपको अर्जेंटीना बताना था, ये देश है अर्जेंटीना। <clears throat> अब देखिए दुनिया में सबसे ज़्यादा यहूदी जो है वो इजराइल में रहते हैं। दुनिया में ज़्यादातर यहूदी जाति, यहूदी एक धर्म है, तो यहूदी धर्म के लोग कहाँ रहते हैं? इजराइल में रहते हैं। जबकि उसके बाद <clears throat> brightness कम कर दे क्या? ब्राइटनेस एकदम कम ही है यार, अब तो ज़्यादा हो जाएगा ब्राइटनेस, एकदम कम ब्राइटनेस है। चलिए ध्यान देते हैं, ये नक्शा ही थोड़ा सा धुंधला है। तो ये ब्राज़ील हो गया, ये अर्जेंटीना। अर्जेंटीना जो है दुनिया में दूसरे सबसे ज़्यादा यहूदी अगर कहीं पाए जाते हैं तो अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा यहूदी अगर कहीं पाए जाते हैं तो वो तो इजराइल में पाए जाते हैं। सेकंड नंबर पे कहाँ पाए जाते हैं तो अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। सेकंड नंबर में वो अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। अर्जेंटीना की राजधानी देखेंगे तो इसकी राजधानी आप बताइए क्या चीज़ है? अर्जेंटीना की राजधानी देख के खुद से बताइए भाई, हम थोड़े बताएंगे, समुंदर के किनारे ही होगा अर्जेंटीना की राजधानी। अर्जेंटीना की राजधानी बताइए फटाफट। Buenos Aires, very good. Argentina की राजधानी ब्यूनस आयर्स। अर्जेंटीना के आगे एक समुंदर है जी, द्वीप है जिसका नाम है फॉकलैंड द्वीप। आप ध्यान दीजिए, अर्जेंटीना के सामने एक द्वीप है जिसका नाम है फॉकलैंड द्वीप। फॉकलैंड के नाम पर फॉकलैंड की जलधारा भी है। अब आप बता सकते हैं कि फॉकलैंड पर ठंडी पड़ेगा या गर्मी? फॉकलैंड जो जगह है वहाँ पे ठंडी पड़ेगा या गर्मी पड़ेगा, बता सकते हैं? फॉकलैंड पर ठंडी या गर्मी क्या पड़ेगा?
ये भैया फॉकलैंड, यहाँ ठंडी पड़ेगी या गर्मी पड़ेगी? ठंड पड़ेगा, सबको पता है ठंड पड़ेगा। <coughs> ध्यान दीजिए इधर। ब्रिटेन, ये जो है ना ब्रिटेन, इस फॉकलैंड द्वीप पर ब्रिटेन का कब्जा है। फॉकलैंड द्वीप पर किसका कब्जा है? ब्रिटेन का। जिस तरह से डिएगो गार्सिया पर कब्जा है ब्रिटेन का, उसी तरह वहाँ पर भी कब्जा है, उसको आज़ाद ही नहीं किया। तो इसके लिए लड़ाई लड़ लिया अर्जेंटीना ने। अर्जेंटीना ने क्या कर दिया? हमला कर दिया फॉकलैंड पर। लेकिन बाद में आई ब्रिटेन की सेना ने अर्जेंटीना को क्या कर दिया? हरा दिया। अभी ये किसका हो गया है? और ये ब्रिटेन का है। अब ब्रिटेन के ब्रिटेन ने क्या किया? यहाँ पर रेफरेंडम करा दिया। रेफरेंडम का मतलब होता है जनमत संग्रह, मतलब लोगों से पूछ लिया आप कहाँ रहना चाहते हैं। तो देखिए, लोग प्रीफर सबसे पहले करते हैं धर्म को। अगर अब अगर मान लीजिए धर्म दोनों जगह सेम हो जाता है ना, तो फिर विकास को देखने लगते हैं। तो यहाँ भी ईसाई, यहाँ भी ईसाई, इसका विकास कम, इसका विकास ज़्यादा, ये कम पावरफुल हो ज़्यादा पावरफुल। यहाँ ज़्यादातर लोगों ने कह दिया कि हम ब्रिटेन के साथ रहेंगे। तो फॉकलैंड को लेकर विवाद चलता है ब्रिटेन और किसके बीच में? अर्जेंटीना के बीच में लेकर विवाद चलता है, फिर ब्रिटेन और अर्जेंटीना के बीच में। अर्जेंटीना में किसी को कोई दिक्कत नहीं है, अर्जेंटीना नीचे वाला देश है यहाँ पर। अर्जेंटीना जो है इसके ठीक सामने फॉकलैंड द्वीप है। अब अर्जेंटीना का निचला भाग देखेंगे तो अर्जेंटीना का निचला भाग में दो जगह, अर्जेंटीना के नीचे एक द्वीप है, यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पर अर्जेंटीना का निचला भाग में अर्जेंटीना देखिए, अर्जेंटीना के नीचे एकदम एकदम साउथ वाले पार्ट में जाएँगे तो वहाँ आपको द्वीप मिलेगा, एक आइलैंड मिलेगा। अर्जेंटीना का एकदम साउथ मोस्ट पार्ट में वो आइलैंड है। अब हम आपसे पूछते हैं कि वो आइलैंड का कितने लोग खोज के उसका नाम बता सकते हैं आइलैंड का। अर्जेंटीना के एकदम साउथ में है वो आइलैंड, द्वीप का नाम है टेरा डल फ्यूगो, एकदम नीचे में होगा टेरा डल फ्यूगो, द्वीप का नाम होगा टेरा डल फ्यूगो। टेरा डल फ्यूगो द्वीप होगा नीचे। इस टेरा डल फ्यूगो पर दो देशों का अधिकार, एक और अर्जेंटीना का अधिकार, दूसरे और चिली का अधिकार। नीचे देखिए टेरा डल फ्यूगो मिलेगा, टेरा डल फ्यूगो। इस टेरा डल फ्यूगो पर अर्जेंटीना और <clears throat> चिली दोनों का अधिकार है। टेरा डल फ्यूगो मिल गया, Tierra del Fuego, very good. Tierra del Fuego बहुत तेज खोज लिया भाई, होशियार हो गया सब। Tierra del Fuego Africa the South America का सबसे बड़ा आइलैंड है। टेरा डल फ्यूगो से छोटा है आपका फॉकलैंड। तो टेरा डल फ्यूगो के ईस्ट साइड वाला जो एरिया है, जो अर्जेंटीना के ओर है, उस पर अर्जेंटीना का अधिकार है, और जो वेस्ट साइड वाला है वो उस पर चिली का अधिकार है। अब हम आपसे पूछते हैं, आंसर देंगे लोग कि टेरा डल फ्यूगो जो द्वीप है, इसको ये मेन लैंड से, ये तो पूरा मेन लैंड हो गया, अलग करने वाला जो स्ट्रेट जलसंधि है वो कौन सी जलसंधि है? टेरा डल फ्यूगो और अमेरिका को अलग करने वाली जलसंधि का नाम कौन सी जलसंधि है? फटाफट बताएँगे। टेरा डल फ्यूगो और अमेरिका को अलग करने वाली जलसंधि देखते हैं कौन बता सकता है।
Magellan strait, very good Suraj Kumar ji, Magellan, Dinesh, Harshit, Rahul, Mohit, Nag. भाई नाग नाम रखें जी अब अपना। रवि कुमार, पप्पू, मैगलन जल संधि, वेरी गुड। मैगलन जल संधि, वेरी गुड। मैगलन जल संधि अलग करता है। आप में से कितने लोग ये बता सकते हैं कि मैगलन जल संधि कौन कौन दो महासागरों को जोड़ता है? आखिर वो किसी को अलग करता है तो किसी को तो जोड़ता है ना। कौन कौन दो महासागरों को वो जोड़ेगा? ऐसे कौन कौन से ऐसे दो महासागर हैं जिन्हें वो जोड़ेगा? कौन कौन महासागरों को जोड़ता है बाबू? वेरी गुड आशीष पटेल, प्रशांत और अटलांटिक, पी ए लिख दिए very good P plus A, very good very good Suraj, Arpita, Nitish, Kranti Devi, सब लोग का सही है। क्रांति कुमारी देवी नहीं। समझ में आ गया कि नहीं? चलिए ध्यान से देखते हैं। तो ये दो महासागरों को जोड़ देता है। टेरा डल्फिगो, ये टेरा डल्फिगो क्वेश्चन पूछा था कि टेरा डल्फिगो द्वीप कहाँ है? तो साउथ अमेरिका में है टेरा डल्फिगो। टेरा डल्फिगो की इस साइड में प्रशांत महासागर होगा, इस साइड में ये होगा। ये अर्जेंटीना तो समझ में आ गया आपको। अर्जेंटीना जो हो गया ये तो समझ में आ गया। अर्जेंटीना देखिए, एक बाहर के आदमी को देश के बारे में हम लोग को बस ये एरिया पता होना चाहिए। अभी नक्श, अब बहुत जल्दी हम लोग अब नक्शा पे चालू करेंगे। अभी एटलस चालू किए ना, अब तो आपके दिमाग में एरिया घुसा है। अब मेन मेन पढ़ाएँगे आपको बस कल कल परसों से। अब जब और इसके बाद क्या पढ़ाना है हमें? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के बाद अंटार्कटिका खत्म हो जाएगा। उसके बाद मेन मेन चलेगा, घास कहाँ है, नदी कहाँ है, समुंदर कहाँ है, जलधारा कैसे होती है, नहर कहाँ पर है, मतलब हर एक चीज़ एक एक करके चलेंगे। ये वाला देश देखिए तो चिली है, मिर्चा के जैसे, इसलिए इसको कहते हैं चिली। अमेरिका सीबीएसई वाला मिर्चा को क्या कहता है? चीली कहता है, चीली। समझा गया कि नहीं? चीली कहता है सीबीएसई वाला मिर्चा को। देखिए सीबीएसई वाला मिर्चा कैसे काटता है? ऐसा इसे आराम से काटेगा ऐसे। हिंदी मीडियम वाला थर्ड मोलर से मिर्चा काटता है, इसे हचाक से एक बार पूरा तो चहुआ से काटेगा मिर्चा। बाप रे, सब मुँह चढ़ गया। तो ये चिली है। कौन सा देश है? चिली। आगे बढ़े। <laughs> तो पूछ रहा है किस चीज का बुक लेना है। वो फिजिक्स न्यूमेरिकल की बुक लॉन्च हुई है, physics numerical by Khan sir. उसमें ना हर चीज दिया गया हुआ है, यूट्यूब पे उसका इंफॉर्मेशन दे देंगे, न्यूमेरिकल क्वेश्चन उससे नहीं छूटेंगे सर। चलिए यहाँ देखें, ये देश कौन सा भैया? चिली है। ये देश चिली है। चिली दुनिया में सबसे लंबी समुद्री तटरेखा रखने वाला है, जबकि सबसे बड़ी तटरेखा कनाडा की है। याद रखिएगा, सबसे बड़ी तटरेखा जो है वो कनाडा की है, जबकि सबसे लंबी तटरेखा कहेगा तो चिली की हो गई। किसकी है? चिली की है। चिली का सबसे ऊपरी भाग जो है वो अरिका है। चिली का सबसे ऊपरी शहर का नाम है अरिका। देखिए, इस चिली का सबसे ऊपरी शहर का नाम है अरिका। इसके बाद नक्शा इसे घूम जाता है। सबसे ऊपरी शहर का नाम है अरिका। क्या नाम है? अरिका।
अरिका। दुनिया में यहाँ बारिश होता ही नहीं है। एक हमारे भारत में मानसी राम जगह है, वहाँ ससुरा दिन भर बारिश होता है डेली, और यहाँ अभी कभी बारिश नहीं होता। दुनिया का सबसे ड्राई एरिया, शुष्क जगह कौन सा है? अरिका है। कौन सा जगह है? अरिका। ये जगह अरिका। अब आप अपना फ़िज़िकल नक्शा खोलिए और फ़िज़िकल नक्शा में आप देखेंगे अरिका को। फ़िज़िकल नक्शा देखिए और उसमें देखिए अरिका को। आ गया? आगे बढ़े हो। ये वाला जगह कौन सा भैया? अरिका है। आप फ़िज़िकल नक्शा में देखिए अरिका, वहाँ आटाकामा का मरुस्थल मिलेगा। फ़िज़िकल नक्शा में देखिए फटाफट सारे लड़के लोग फ़िज़िकल नक्शा देखिए, फ़िज़िकल फ़िज़िकल मतलब उस साइड वाला। फ़िज़िकल नक्शा देखिए, यहाँ मिलेगा आटाकामा का मरुस्थल। आटाकामा का मरुस्थल, चिली के एकदम जैसे नक्शा ऊपर होगा आटाकामा का मरुस्थल मिल गया। फ़िज़िकल नक्शा मतलब पीछे वाले पेज पे जहाँ पे पहाड़ पर्वत बनाया है, फ़िज़िकल नक्शा। फ़िज़िकल में देखेंगे यहाँ मिलेगा आपको आटाकामा का मरुस्थल, आटाकामा का मरुस्थल मिल गया। आटाकामा मरुस्थल, एक पचहत्तर बार क्वेश्चन पूछा भैया आटाकामा का मरुस्थल कहाँ है? तो ये <clears throat> chilli में है। कहाँ पर है? चिली में। आटाकामा का मरुस्थल चिली में है। लेकिन मेरी ओर सब लोग ध्यान दीजिए, मेरी ओर इस आटाकामा का मरुस्थल के इस साइड नीचे देखेंगे अर्जेंटीना के नीचे ना, तो यहाँ पेंटागोनिया का मरुस्थल मिलेगा। पेंटागोनिया का मरुस्थल अर्जेंटीना में है पेंटागोनिया का मरुस्थल और चिली में है आटाकामा का मरुस्थल। जिनको दोनों मिल गया समझिए, अर्जेंटीना में पेंटागोनिया का मरुस्थल। फटाफट देखेंगे लोग पेंटागोनिया का मरुस्थल। हाँ एकदम कोना में है ये ये यहाँ पे। और ये नीचे में पेंटागोनिया का मरुस्थल मिल जाएगा। अर्जेंटीना के नीचे में पेंटागोनिया का मरुस्थल और यहाँ पर आटाकामा का मरुस्थल। कौन सा मरुस्थल? आटाकामा का मरुस्थल। मरुस्थल का नाम बताएँगे, आटाकामा का मरुस्थल मिल गया। तो दक्षिणी अमेरिका में आपने दो दो मरुस्थल देखा। अब देखिए यहाँ पर एक बहुत बड़ा पहाड़ है, इस पहाड़ का नाम है एंडीज पर्वत श्रृंखला। नीचे से ऐसे गया होगा एंडीज पर्वत श्रृंखला, ये इस तरह से देखिए ब्राउन कलर का होगा एंडीज पर्वत, अटाकामा के मरुस्थल से सट के निकला होगा एंडीज पर्वत श्रृंखला, ब्राउन कलर का देखिए एंडीज पर्वत श्रृंखला, एंडीज पर्वत श्रृंखला मिल गया। मिला कि नहीं मिला? दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज पर्वत श्रृंखला है, सात हजार किलोमीटर है। सोचिए हम लोग हिंदुस्तान ऊपर से नीचे तीन हजार किलोमीटर में हो जाते हैं, बत्तीस सौ किलोमीटर में, ये अकेले सात हजार किलोमीटर है। इस पर्वत का नाम है एंडीज पर्वत। क्या नाम है? एंडीज पर्वत। पर्वत का नाम क्या है? एंडीज पर्वत। मिल गया भैया एंडीज पर्वत। कौन सा पर्वत है? एंडीज पर्वत। हो गया।
आगे देखें, ये पर्वत कौन सा है भैया? एंडीज पर्वत श्रृंखला। पर्वत श्रृंखला का नाम बोलिए तो एंडीज पर्वत श्रृंखला। एंडीज पर्वत से सटने वाले पाँच देशों को एंडियन देश कहते हैं। इंडियन नहीं बाबू, एंडियन देश, एंडियन, एंडियन। देखिए हम लोग हैं इंडियन और ये सब हैं एंडियन। हम लोग क्या कहलाते हैं? इंडियन। तो हम लोग ना इंडियन हैं, हम लोग इंडियन कहलाते हैं और वो सब क्या कहलाते हैं? इंडियन। इंडियन में पाँच देश आते हैं, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Chile. Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia और चिली, ये पाँच देशों को हम इंडियन देश कहते हैं। एंडीज पर्वत से सटने वाले देशों को हम क्या कहते हैं? इंडियन देश। इसी देश, इसी पहाड़ के ऊपर थी बोलीविया की राजधानी लापाज, जिस वजह से ये दुनिया की सबसे ऊँची राजधानी हो गई। ये सात हजार किलोमीटर लंबा पर्वत श्रृंखला है। एंडीज की सबसे ऊँची चोटी का नाम है एकांकागुआ। क्या नाम है? एकांकागुआ। वो अर्जेंटीना में है, एकांकागुआ। एंडीज पर्वत की सबसे ऊँची चोटी का नाम क्या है? एकांकागुआ। <clears throat> Andes पर्वत की सबसे ऊँची चोटी का नाम एकांकागुआ है। क्या है? एकांकागुआ। एंडीज पर्वत की सबसे ऊँची चोटी का नाम क्या है भैया? एकांकागुआ है। एकांकागुआ। किसी को कोई दिक्कत है? एंडीज पर्वत की सबसे ऊँची चोटी का नाम एकांकागुआ। एंडीज की सबसे ऊँची चोटी का नाम एकांकागुआ, एकांकागुआ चोटी। आगे बढ़े। अर्जेंटीना नहीं आता है। देखिए अर्जेंटीना का ज़्यादातर एरिया इधर चला जाता है, अर्जेंटीना नहीं आता है, अर्जेंटीना इसमें नहीं आएगा। तो ये फिजिकल में आपने देख लिया इसे। आगे बढ़ जाए, आगे बढ़े ना, साउथ अमेरिका से क्वेश्चन पूछेंगे तो फंसना नहीं चाहिए। चलिए अब आ जाइए पॉलिटिकल नक्शा में। पॉलिटिकल नक्शा में आ जाइए। आप यहाँ देखेंगे पेरू एक देश मिलेगा। पेरू, पेरू के नाम पर एक समुद्री जलधारा है जिसका नाम है पेरू की जलधारा। पेरू की जलधारा, यह एक ठंडी जलधारा है। पेरू एक देश है, पेरू के नाम पर एक जलधारा है, ठंडी जलधारा है। ये देश पेरू है। जबकि पेरू से पहले देखेंगे तो ये देश बोलीविया है। पेरू के पहले में ये बोलीविया है। आप में से कितने लोग ये बता सकते हैं कि पेरू और बोलीविया के बॉर्डर पे कौन सा झील है? पेरू और बोलीविया के बॉर्डर पे कौन सा झील है? फटाफट बताएँगे। पेरू और बोलीविया के बॉर्डर पे कौन सा झील है? पेरू और बोलीविया के बॉर्डर पे कौन सा झील है? पेरू और बोलीविया के बॉर्डर पे कौन सा झील है? टीटी काका, वेरी गुड, टीटी काका। दुनिया का सबसे ऊँचा झील टीटी काका झील दुनिया में। इसमें नाव चलती है इसलिए नौगम में झील कहते हैं। तो ये झील है। ऊँचा क्यों हो गया भैया? क्योंकि एंडीज पर्वत है, ऊँचा होगा ही होगा, क्योंकि यहाँ कौन सा पर्वत है? एंडीज पर्वत। तो ये सबसे ऊँचा झील हो गया एंडीज पर्वत की वजह से। झील ऊँचा क्यों हो गया? एंडीज पर्वत की वजह से। इसके चारों ओर कौन सा पर्वत है भैया? एंडीज पर्वत है। तो एंडीज पर्वत की वजह से थोड़ा सा ऊँचा हो गया। आगे बढ़ जा।
आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, अगला देखिए, ये देखो, ये पेरू देख लिए, बोलीविया देख लिए, इधर देखेंगे इक्वाडोर मिलेगा। ये देश है इक्वाडोर, ध्यान से देखिए इक्वाडोर, ये देश कौन सा है? इक्वाडोर। इक्वाडोर की राजधानी क्या है? इक्वाडोर की राजधानी बोलिए। इक्वाडोर मिल गया, इक्वाडोर की राजधानी बोलेंगे, देख के बताइए। क्वेटो। इक्वाडोर की राजधानी क्वेटो। इक्वाडोर की राजधानी क्या है? क्वेटो है। इक्वाडोर की राजधानी क्वेटो। कितने लोग फ़िज़िकल नक्शा में क्वेटो को देख सकते हैं? कितने लोग फ़िज़िकल नक्शा में? इसकी पहचान क्या है? क्योंकि इसके पास से विषुवत रेखा गुजरती है। इसके पास से क्या गुजरती है? विषुवत रेखा। तो क्वेटो जो देश है एकदम विषुवत रेखा पर है। क्वेटो जो राजधानी है वो विषुवत रेखा पर है। देखिए कितने लोग देख सकते हैं क्वेटो को। देखिए फ़िज़िकल नक्शा में देखिए क्वेटो को, फ़िज़िकल नक्शा में क्वेटो मिल गया। फ़िज़िकल नक्शा में अगर कोटो मिलेगा तो वहीं पर आपको एक जगह मिलेगा कोटोपैक्सी। जहाँ अगर क्वेटो मिल गया अगर फ़िज़िकल में, तो फ़िज़िकल में वहीं पर मिलेगा कोटोपैक्सी। इक्वाडोर की राजधानी को फ़िज़िकल नक्शा में देखिए, वहां पर क्वेटो जहां लिखा होगा वहीं लिखा होगा कोटोपैक्सी। क्या लिखा है भैया? Cotopaxi, Mount Cotopaxi, Mount Cotopaxi. क्या लिखा है? माउंट कोटोपैक्सी मिल गया। अब बताइए दुनिया की सबसे ऊंची ज्वालामुखी कौन सा है? तो कोटोपैक्सी है। दुनिया का सबसे ऊंचा झील कौन सा है? तो भैया टीटी काका है। दुनिया की सबसे ऊंची राजधानी कौन सी है? तो बोलीविया है। बोलीविया की राजधानी लापाज है। तो ये सारी चीजें ऊंचा ऊंचा पूछता है क्योंकि ये सब ससुरे पहाड़ पर है। सब सब ससुरा कहाँ है? पहाड़ पर है सब। किसी को कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ जाए, ये क्या है? सब पहाड़ पर स्थित है सब। कोटोपैक्सी मिल गया। अब इसके आगे समुंदर में एक द्वीप मिलेगा, गैलापागोस द्वीप। इक्वाडोर के ठीक सामने इक्वाडोर का ही है द्वीप का नाम है Galapagos island. Galapagos island, Galapagos द्वीप मिलेगा। ठीक सामने आपको गैलापागोस द्वीप मिलेगा। मिल गया बाबू? आंसर दीजिए लो फटाफट। मिल गया गैलापागोस द्वीप। डार्विन का नाम सुने? फिजिक्स में, बायोलॉजी में थे डार्विन, चार्ल्स डार्विन। उन्होंने एक पानी वाली जहाज रखा था जिसका नाम था बीगल। उन जहाज से वो जब यहाँ पहुंचे थे तो उन्होंने पक्षियों पर रिसर्च कर रहा था। तो उन्होंने देखा एक पक्षी दूसरे पक्षी को जो कुकू कुकू बोलती है ना, वो एक भाषा होती है। तो उन्होंने कहा था कि पक्षियों की भाषा को उन्होंने फ्रेंच शब्द दिया था, फ्रेंच। तो क्वेश्चन आएगा डार्विन फ्रिंच का संबंध किससे है? डार्विन फ्रिंच का मतलब होता है पक्षियों की भाषा, लैंग्वेज ऑफ बर्ड्स। तो क्वेश्चन आएगा डार्विन फ्रिंच का संबंध किससे है? तो ऑप्शन ए पर लिखा रहता है पक्षी, ऑप्शन ए पर लिखा रहता है पक्षी, तो आप ऑप्शन ए लगा दीजिएगा पक्षी। और हालांकि पूरा मतलब होता है पक्षियों की भाषा। तो डार्विन फ्रिंच का संबंध पक्षियों की भाषा से है। डार्विन फ्रिंच का संबंध पक्षियों की भाषा से है। समझ आ गया कि नहीं आ गया? <clears throat> तो ये हो गया गैलापागोस द्वीप। उसके ऊपर कोलंबिया है। कोलंबिया का नाम कोलंबस के आधार पर पड़ा है। कोलंबिया का नाम कोलंबस के आधार पर पड़ा है। आगे बढ़ जाए, अब हम आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, अब आपको बताना पड़ेगा। <clears throat> अब हम इसको मिटाते हैं।
आपको क्वेश्चन पूछेंगे, आपको बताना पड़ेगा। दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, नाम बताएँगे लोग। दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज। चलिए आप बताएँगे, दुनिया का सबसे लंबा तटरेखा, दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा, दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा, हाँ वेरी गुड, सबका सही है। दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा कोलम है चीली। चलिए वेरी गुड, चीली की है सबसे लंबी तटरेखा चीली, जबकि सबसे बड़ा कहता तो कनाडा हो जाता। दुनिया का सबसे सूखा जगह जहां वर्षा ही नहीं होती है, दुनिया का सबसे सूखा जगह चीली में ऊपर एक जगह है, उसका नाम बता सकते हैं, दुनिया का सबसे सूखा जगह है वो, वहां बारिश नहीं होती है, दुनिया का सबसे सूखा जगह। आंसर दीजिए आप लोग। दुनिया का सबसे सूखा जगह Arica, very good very good Arica, याद रखिएगा बाबू, ये सब क्वेश्चन पूछते हैं सर। अरिका लोकेशन के हिसाब से, यूपीएससी या ससुराल लोकेशन के हिसाब से दे देता है, सादा नक्शा दे देगा, बताइए कौन चाहिए। चलिए आप बताइए, पेंटागोनिया का डेजर्ट किस देश में है? In which country Patagonia desert is situated? Patagonia का मरुस्थल किस देश में है? पेंटागोनिया का मरुस्थल किस देश में है? पेंटागोनिया का मरुस्थल किस देश में है? अर्जेंटीना। अरे भैया यहाँ है ना, अर्जेंटीना में है, यहाँ पे स्थित है, अर्जेंटीना में, अर्जेंटीना में। अब बताएंगे अमेज़न नदी की सबसे लंबी सहायक नदी, अमेज़न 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 की सबसे लंबी सहायक नदी मेडीरा। अमेज़न की सबसे लंबी सहायक नदी मेडीरा। अमेज़न की सबसे लंबी सहायक नदी मेडीरा है। अमेज़न की सबसे लंबी सहायक नदी का नाम मेडीरा है। कौन सा है? मेडीरा है। आगे बढ़े, अमेज़न की सबसे लंबी सहायक नदी का नाम है मेडीरा। अगला देखते हैं हम लोग, अब हम लोग देखते हैं आगे आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, सेंटोस बंदरगाह किस लिए फेमस है? सेंटोस बंदरगाह, फटाफट आंसर। सेंटोस, कॉन्फिडेंस रहना चाहिए कि साउथ अफ्रीका अमेरिका से कुछ भी पूछो बताएंगे। अभी अभी हम सबका अब रिवाइज कराएंगे, सबसे क्वेश्चन पूछ पूछ के खत्म करके फिर रिवाइज कराएंगे आपको। आज नहीं रिवाइज कराएंगे, रिवाइज कल कराएंगे, क्योंकि जब तक ऑस्ट्रेलिया पढ़ा दे फिर कराएंगे, दो दिन तक रिवाइज ही कराएंगे आपको। हाँ, कॉफी के लिए बताइए तो वह कौन सा ऐसा बंदरगाह है जो रबड़ के लिए फेमस है? रबड़, रबड़, रबड़ के लिए मिटाओ ना, रबड़ के लिए फेमस बंदरगाह, रबड़ के लिए वेरी गुड, रबड़ के लिए फेमस बंदरगाह का नाम है बेलेम बंदरगाह, वेरी गुड। ब्राजील में ऊपर है बेलेम बंदरगाह, रबड़ के ये सेंटोस बंदरगाह। ब्राजील का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? ब्राजील का सबसे बड़ा शहर, largest city of Brazil, Brazil का सबसे बड़ा शहर। ऐसे आंसर दीजिए लोग, एकदम दिल खुश हो जाता है कसम से, मतलब तब ये तो गड़बड़ रहेगा तो आदमी मन करता है खूब पढ़ाओ।
ब्राज़ील का रियो शहर very good Rio Rio de Janeiro, उसको रियो भी बोलते हैं लोग, रियो डी जेनेरियो को, रियो शहर को। ब्राज़ील के किस शहर को कॉफ़ी की मंडी कहते हैं? कहवा मंडी। कॉफ़ी की मंडी किसे कहते हैं? ब्राज़ील के किस शहर को कॉफ़ी की मंडी यानी कहवा मंडी कहते हैं? Sao Paulo very good Sao Paulo को कहते हैं, वेरी गुड साओ पालो को। साउथ अमेरिका में वह कौन सा ऐसा जगह है जहाँ से फ्रांस अपना रॉकेट छोड़ता है? साउथ अमेरिका में वो कौन सा ऐसा जगह है जहाँ से फ्रांस अपना रॉकेट छोड़ता है? फ्रांस अपना रॉकेट छोड़ता है। <clears throat> फ्रांस अपना रॉकेट फ्रेंच गुयाना से छोड़ता है, वेरी गुड। कहाँ से छोड़ता है? फ्रेंच गुयाना से छोड़ता है। साउथ अमेरिका का वह शहर जो हीरे के लिए बंदरगाह है, हीरा निर्यात वाला बंदरगाह, उस बंदरगाह से जहाँ हीरे का ज़्यादा निर्यात होता है, हम लोकेशन बता देते हैं यहाँ है, हीरा निर्यात वाला बंदरगाह आप बता देंगे तो हम समझेंगे आप बहुत होशियार है। हीरा निर्यात वाला बंदरगाह, हीरा के लिए वो थोड़ी है, फ्रेंच गुयाना थोड़ी है भैया, फ्रेंच गुयाना तो उसके लिए है रॉकेट छोड़ने के लिए। हीरा के लिए जॉर्ज टाउन, वेरी गुड, हीरा के लिए जॉर्ज टाउन, <clears throat> हीरा के लिए जॉर्ज टाउन, हीरा के लिए जॉर्ज टाउन। दुनिया का सबसे ऊँचा झील कौन सा है? दुनिया का सबसे ऊँचा झील, जितना ऊँचा वाला चीज है सब यही है सब। दुनिया का सबसे ऊँचा झील, झील का रहा है, झील झील झील, सॉरी जलप्रपात बताइए। दुनिया का सबसे ऊँचा झरना, झील तो टीटीकाका सही है, वेरी गुड, झील टीटीकाका सही है। दुनिया का सबसे ऊँचा झरना बता दीजिए। झील आपने बताया टीटीकाका एकदम सही है। दुनिया का सबसे ऊँचा झरना बता दीजिए। झरना, झरना यानी जलप्रपात, वाटरफॉल, झरना एंजिल जलप्रपात, very good very good, Angel जलप्रपात। आप में से बता सकते हैं दुनिया में सबसे ज्यादा महँगाई किस देश में है? दुनिया में सबसे ज्यादा महँगाई और सबसे ज्यादा सुंदरी लड़कियाँ कहाँ पाई जाती हैं? सबसे ज्यादा महँगाई और विश्व सुंदरी कहाँ पाई जाती हैं? सबसे ज्यादा महँगाई और विश्व सुंदरी वेनेजुएला में। देखिए जहां जितना सुंदर रहेगी सो उतना वो महँगा देश हो जाएगा। जितना सीबीएसई बोर्ड वाली होती है सब महँगा महँगा गिफ्ट खरीदती है सब, और हिंदी मीडियम वाली बहुत सस्ता गिफ्ट में खुश हो जाती है, उसको फेस वॉश दे देंगे तो खुश हो जाएगी। सीबीएसई वाले ना स्कूटी चाहिए, स्कूटी, स्कूटी चाहिए, बाबूजी से बोल अपने स्कूटी चाहिए। चलिए, वेनेजुएला में पेट्रोलियम के लिए कौन सा झील फेमस है? Which lake in Venezuela is famous for its petroleum reserve? Venezuela में पेट्रोलियम के लिए कौन सा झील फेमस है?
कौन सा है भैया? मोराकाबो झील वेरी गुड मोराकाबो, सूरज कुमार, मोराकाबो झील मोराकाबो झील। दुनिया में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम ब्राज़ील के पास ही है। सॉरी, ब्राज़ील कह रहे हैं यार, वेनेजुएला के पास है। वेनेजुएला। सबसे ऊँचा ज्वालामुखी कौन सा है? इक्वाडोर का वह ज्वालामुखी जो दुनिया में सबसे ऊँचा है। इक्वाडोर का वह ज्वालामुखी जो दुनिया में सबसे ऊँचा है। इक्वाडोर का वह ज्वालामुखी जो सबसे ऊँचा है। वह ज्वालामुखी जो सबसे ऊँचा है। कोटोपैक्सी वेरी गुड कौन सा है भैया? कोटोपैक्सी। <clears throat> Cotopaxi, सबसे ऊँचा ज्वालामुखी। साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? Largest island of South America. Largest island of South America. South America का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? सॉरी, द्वीप कौन सा है? द्वीप द्वीप द्वीप, नीचे है। Tierra del Fuego very good Tierra del Fuego सबसे बड़ा द्वीप टेरा डल फ्यूगो। अभी आप बताएँगे, फॉकलैंड पर किसका अधिकार है अभी के वक्त में? फॉकलैंड पर किसका अधिकार है? फॉकलैंड पर किसका अधिकार है? फॉकलैंड पर किसका अधिकार है? यूके। फॉकलैंड पर यूके का अधिकार है। साउथ अमेरिका कंप्लीट आप समझ में आ गया। साउथ अमेरिका किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलिए एक बार हम आपको मिडिल थोड़ा सा ये यहाँ ले चलते हैं। इसमें कैरेबियन देश में, किसमें? कैरेबियन देश देख लेते हैं। आप बताइए तो कैरेबियन देश को नाम हम दो ठो लिख देते हैं यहाँ पर। एक इसका नाम होता है वेस्ट इंडीज, जिसको सब लोग जानते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं? वेस्ट इंडीज। वेस्ट इंडीज कहते हैं और एक कैरेबियन देश कहते हैं, कैरेबियन कंट्रीज़ कहते हैं। इसका तीसरा नाम बताइए, हम दो ठो आपको बता दिए। तीसरा नाम बताइए, इन सभी देशों को हम वेस्ट इंडीज या कैरेबियन देश कहते हैं, इसका तीसरा नाम बताइए। तीसरा नाम Rohit Kumar, Pushpendra ji, Antilles, very good very good, बेवकूफ कुछ भी बोलता है। तीसरा नाम एंटीलीज है, एंटीलीज, एंटीलीज, एंटीलीज की मोती किसे कहते हैं? एंटीलीज की मोती, एंटीलीज की मोती किसे कहते हैं? अरे वही दोनों है, लेजर एंटीलीज ग्रेटर क्यूबा को कहते हैं, वेरी गुड। एंटीलीज की मोती क्यूबा को कहा जाता है। माँ से बच्चे में एचआईवी रोका था पहला देश क्यूबा था। चीनी का कटोरा क्यूबा को कहते हैं, क्या कहते हैं? क्यूबा को कहते हैं। जमाइका, उसेन बोल्ट कहाँ के हैं? जमाइका का है। ब्रायन लारा कहाँ का है? ट्रिनिडाड और टोबैगो का है। ब्रायन लारा ट्रिनिडाड और टोबैगो का है। क्रिस गेल जमाइका का है, क्रिस गेल जमाइका का है। आगे बढ़े, किसी को दिक्कत? आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि क्यूबा के निचला भाग में वह कौन सा जेल है जो अमेरिका का है? क्यूबा के निचला भाग में वह कौन सा देश है जो अमेरिका का है? क्यूबा के निचला भाग में वह देश जो अमेरिका का, जो वह जेल जो अमेरिका का।
Guantanamo, very good, Guantanamo jail, Guantanamo jail. यहाँ बड़ी बुरा मारता है ऐसा आदमी लोग को, बहुत बुरा। पेट्रोल जो होता है ना, पेट्रोल इंजेक्शन में पेट्रोल लेके चढ़ा देता है सब, उस शरीर में जाता है, जलन होने लगता है अंदर से, आदमी बैठेगा तो अंदर अंदर पूरा जलन होते रहेगा। ऐसे ऐसे ही भारत में ना जितना रेप करने वाला है सब, महिलाओं पर एसिड अटैक करने वाला है सब, या जितने दंगा फसाद करने वाले हैं सब, या फिर इस जितने जघन्य अपराध वाले हैं, इन सब को भी ना पेट्रोल चढ़ा दो ससुरन को। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? हमारे यहाँ थोड़ा एक जगह पूजा पाठ हो रहा है तो थोड़ा आपको आवाज जा रहा होगा पूजा पाठ का। गुआंतानामो समझ में आ गया? आपका वीडियो नहीं चल रहा है? गुआंतानामो जेल। आगे बढ़े, अब हम आपसे पूछते हैं ये देश कौन सा है ऊपर में, इसी के एंटिलीज में एक ऊपर सा है जिसके नाम के आगे द लगा रहता है, कितने लोग बता सकते हैं ये देश कौन सा है? कौन सा भैया? द लगा रहेगा नाम के। <laughs> ये करा नेता सबको भी। <laughs> Bahamas, very good, Bahamas, Bahamas, Bahamas कौन सा देश है? बहामास। चलिए अगला देखते हैं हम लोग। ये वाला जो जगह है कितने लोग बता सकते हैं यहाँ पर ये द्वीप कौन सा है? दो ठो द्वीप हैं सभी, इन दोनों का नाम कितने लोग बता सकते हैं? कितने लोग बता सकते हैं इन दोनों का नाम? ट्रिनिडाड और टोबैगो, वेरी गुड, ट्रिनिडाड और टोबैगो। यहाँ 18 परसेंट भारतीय मूल के हिंदू लोग रहते हैं। समझ में आ गया? 18 परसेंट भारतीय मूल के हिंदू लोग रहते हैं। ये आइलैंड जिस पर दो देश हैं, इन दो देश में एक का नाम है हैती, एक का नाम है डोमिनिका। इस आइलैंड पर दो देश रहते हैं, एक का नाम है हैती, एक का नाम है डोमिनिका। इस आइलैंड का नाम क्या है? इस आइलैंड पर दो देश हैं, लेकिन इस आइलैंड का नाम क्या है? इस आइलैंड का नाम क्या है? Hispaniola, very good, Hispaniola. भाई साहब पूरा अच्छा से याद कर लिया सब। ये कौन सा हो गया भैया? ये कैरेबियाई कंट्री हो गया, कैरेबियाई कंट्री, कैरेबियाई कंट्री। अब जरा सेंट्रल अमेरिका में बता दीजिए तो, सेंट्रल अमेरिका में पनामा नहर का प्रतिद्वंदी नहर बनाना चाहता था, बना नहीं पाया, कौन सा देश? पनामा नहर का प्रतिद्वंदी नहर बनाना चाहता था लेकिन बना नहीं पाया, कौन सा देश? चाहता था लेकिन बना नहीं पाया, कौन सा देश?
कोस्टारिका। हाँ वेरी गुड कोस्टारिका बनाना चाहता था, नहीं बना पाया, क्योंकि वहाँ पे पूरा पहाड़ है। चीन के सहयोग से पनामा का प्रतिद्वंदी नहर तैयार करने वाला देश कौन सा है? चीन के सहयोग से पनामा का प्रतिद्वंदी नहर बनाने के लिए, बनाने वाला देश कौन सा है? निकारगुआ वेरी गुड भाई, निकारगुआ बड़ी भयानक, बहुत अच्छा पढ़ रहा लोग भाई लोग आप लोग। चलिए, कौन सा देश है जहाँ माया सभ्यता थी? कौन सा देश है जहाँ माया सभ्यता थी? माया सिविलाइजेशन जिस जिसका कैलेंडर 2012 में खत्म हो रहा था। कौन सी सभ्यता थी जिसे कौन से देश में माया सभ्यता थी? ग्वाटेमाला। कौन सा जगह पे? ग्वाटेमाला। वेरी गुड ग्वाटेमाला में। कौन सा जगह पे? ग्वाटेमाला में। चलिए, अब थोड़ा सा नॉर्थ अमेरिका देख लेते हैं, कितना रिवाइज है आप लोग को। ग्वाटेमाला। यहाँ देखेंगे। ये कितने लोग बता सकते हैं कि मैक्सिको के पीछे ये खाई का नाम क्या है? मैक्सिको के पीछे इस खाई का नाम क्या है? मैक्सिको की खाई की कौन सी खाई है? मैक्सिको के पीछे खाई का नाम क्या है? कैलिफ़ोर्निया की खाई very good Gulf of California. और आगे वाली खाई का नाम है मैक्सिको की खाई। आगे वाली खाई का नाम है मैक्सिको की खाई वेरी गुड चलिए, इस प्रायद्वीप का नाम कितने लोग याद है? देखते हैं, ये याद हो जाएगा तब हम समझेंगे भैया, आप घर पे रिवीजन करते हैं। इस प्रायद्वीप का नाम बताइए, मैक्सिको का ही है ये ऊपर का एरिया। इस प्रायद्वीप का नाम बताइए जो तीन ओर से पानी से घिरा है। प्रायद्वीप का नाम, कौन सा प्रायद्वीप है भैया? अरे आगे वाला मैक्सिको ही खाइए, पीछे वाला कैलिफ़ोर्निया, उस प्रायद्वीप का नाम पूछ रहे हैं। युकाटन प्रायद्वीप, वेरी गुड, कुछ लड़कों को ही याद है युकाटन प्रायद्वीप, युकाटन प्रायद्वीप, हाँ ये भी ज्यादातर को याद था। युकाटन प्रायद्वीप, एकदम दिल खुश कर दिया बाबू लोग, तुम लोग एकदम दिल खुश कर दिया। आगे देखते हैं हम लोग, किसी को दिक्कत नहीं है युकाटन प्रायद्वीप में? आगे आइए। अमेरिका और मैक्सिको का बॉर्डर बड़ा सेंसिटिव रहता है। ये एरिया बता सकते हैं इसे क्या कहा जाता है, इसे कौन सा बेल्ट कहा जाता है, इसे कौन सा बेल्ट कहा जाता है? अमेरिका का ये भाग को कौन सा बेल्ट कहा जाता है? कौन सा बेल्ट है? Sun belt, very good, sun belt है, कपास के लिए फेमस है। सन बेल्ट है, कपास के लिए फेमस है। अमेरिका का ये वाला स्टेट बताइए तो ये कौन सा स्टेट है? अमेरिका का ये वाला स्टेट बताइए कौन सा स्टेट है?
ये स्टेट का नाम बताइए। कैलिफ़ोर्निया। सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? कैलिफ़ोर्निया को कहा जाता है। किसे कहेंगे? कैलिफ़ोर्निया को। लॉस एंजिलोस तो फ़िल्म के लिए फ़ेमस है, बॉलीवुड फ़िल्म के लिए, लेकिन लॉस एंजिलोस किस खनिज के लिए? वहाँ से ज़मीन से क्या निकाला जाता है? लॉस एंजिलोस से क्या निकाला जाता है? लॉस एंजिलोस से क्या निकाला जाता है? लॉस एंजिलोस से पेट्रोलियम, वेरी गुड, पेट्रोलियम निकाला जाता है। ये ऊपर वाला हवाई जहाज़ बनाने वाला ये शहर कौन सा है? ऊपर वाला ये शहर जो हवाई जहाज़ के लिए फ़ेमस है, इसका नाम बताएँगे। या बोइंग कंपनी के जहाज़ बनते हैं। इस हवाई जहाज़ बनाने वाले का नाम बताएँगे, इस जगह का नाम। कौन सा है भैया? सिएटल। सिएटल। चलिए, यहाँ पे कितने लोग बता सकते हैं? ये वाला शहर कौन सा है? ये वाला, समुद्र के किनारे। लाला हरदयाल ने 1913 में यहाँ गदर पार्टी की स्थापना किया था। लाला हरदयाल ने 1913 में यहाँ गदर पार्टी की स्थापना किया था। कौन सा है? San Francisco. Golden Gate Bridge कहा जाता है, स्वर्णिम द्वार का शहर। बहुत अच्छा भाई। ये वाला शहर बताएँगे लोग, ये वाला राज्य कौन सा है? ये वाला, ये वाले राज्य का नाम Florida. Florida, very good, Florida. यहाँ पे किसका सैटेलाइट छोड़े जाते हैं? ये छोड़े जाते हैं नासा के, नासा के सैटेलाइट। ये जगह कौन सा है जो हम बना रहे हैं रेड कलर का? ये कौन सा एरिया है? कौन सा ये क्या है? बरमूडा। कौन सा ट्रायंगल? बरमूडा। बरमूडा तो जगह है, उससे थोड़ी दूरी पर बरमूडा ट्रायंगल है। बरमूडा पर किस देश का अधिकार है? बरमूडा पर किस देश का अधिकार है? बरमूडा पर कौन से कंट्री का अधिकार है? बरमूडा पर, बरमूडा पर अधिकार किसका है भैया? यूएस। यूएस नहीं है, यूके। हाँ वेरी गुड, यूके का है, ब्रिटेन का है, यूएस का नहीं है, ब्रिटेन का है, ब्रिटेन का है। आगे बढ़िए, यहाँ पर पाँच झील है इन दोनों यूएसए कनाडा के बॉर्डर पे, जिन्हें शॉर्टकट में कहा जाता है होम्स झील। हालाँकि इनको कहा जाता है ग्रेट लेक। बताइए इन पाँचों में सबसे बड़ा झील कौन सा है? इन पाँचों में सबसे बड़ा झील कौन सा है? इन पाँचों में सबसे बड़ा कौन है? ग्रेट लेक को हम शॉर्टकट में ना होम्स बताए हैं यार, होम्स नाम थोड़ी है उसको, तो ग्रेट लेक बोला जाता है, तो ट्रिक बता दी हम होम्स। इन पाँचों में बड़ा कौन है? सुपीरियर, हाँ सुपीरियर, और भी मीठे पानी का है, लेक सुपीरियर सबसे बड़ा है। वो कौन सा झील है जो बॉर्डर पे ना होके पूरी तरह से अमेरिका में? इन पाँचों में वो कौन सा है जो बॉर्डर पे यानी बीच में ना होके अमेरिका में है? इन पाँचों में वह कौन सा है जो बीच में ना होके अमेरिका में है?
हाँ देखिए, मिशिगन, भले ट्रिक में वो बीच में है, लेकिन रियल में वो बीच में नहीं है। मिशिगन झील, कौन सा झील? मिशिगन झील। अमेरिका के जितने बड़े बड़े शहर हैं, वो कौन से सन्य नगर पे हैं? सन्य नगर मतलब तटीय शहर। प्रशांत सन्य नहर है या अटलांटिक सन्य नहर है? अमेरिका के बड़े बड़े शहर प्रशांत के तट पर है। सन्य नगर का मतलब होता है तट पर, कि अटलांटिक सन्य नगर है। अटलांटिक या प्रशांत कौन से होंगे? अटलांटिक या प्रशांत? अटलांटिक पर है ज्यादातर शहर। कुछ भी ढूंढना हो यहाँ ढूंढ लीजिएगा, सब यहीं मिलेंगे सब। या तो यहाँ मिलेंगे सब, या तो इन पांचों झील के पास मिलेंगे सब। अमेरिका के ज्यादातर शहर यहीं मिलने वाले हैं सब। यहाँ पे देखेंगे तो डेट्रॉइट मिलेगा, शिकागो मिलेगा, ओक्लाहोमा मिलेगा, पिट्सबर्ग मिलेगा, इधर फिलाडेल्फिया, न्यूयॉर्क, बोस्टन, ये सब चीज़ें यहाँ मिलेंगे सर। हाँ, दो तीन चीज़ें नीचे मिलती है, एक फ्लोरिडा मिल जाता है, अटलांटा कोको कोला वाला, और वर्जीनिया यहाँ पे मिल जाता है। बाकी इधर कुछ खास फेमस नहीं है, एक California, Los Angeles, San Francisco, Seattle, ज्यादातर एरिया यही है। ये क्या है? ज्यादातर एरिया यही है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं हम लोग। कनाडा में, कनाडा की बात करते हैं तो कनाडा में ये वाला शहर कौन सा है? ये वाला आइलैंड कनाडा में। यहाँ पर 1914 में गुरुदत्त सिंह एक जहाज लेके गए थे। ये जगह कौन सा है कनाडा में? वैंकूवर, वैंकूवर द्वीप। इस जहाज का नाम बताइए तो जो गुरुदत्त सिंह लेके गए थे इस वैंकूवर द्वीप पर, जहाज का नाम कामागाटा मारू, 1914 में था कामागाटा मारू। ये एक ट्रेन जाती है कैनेडियन पैसिफिक, ये वैंकूवर से कहाँ तक जाती है? यहाँ से तो वैंकूवर जाती है, यहाँ पे बताइए कहाँ जाती है। यहाँ हम पहला अक्षर लिख देते हैं एच। ये शहर का नाम बताइए कहाँ से कहाँ जाती है ये। इधर वाले शहर का नाम बताएंगे। हैलीफैक्स, वेरी गुड, हैलीफैक्स शहर तक जाती है। कहाँ तक जाती है? हैलीफैक्स शहर तक। बहुत अच्छा। यहाँ एक झील है, उसी झील के नाम पर यहाँ एक शहर है। हम बस इतना बता देते हैं जो गेहूं की सबसे बड़ी मंडी है कनाडा में, शहर का भी नाम वही है और झील का भी नाम वही है, और गेहूं की सबसे बड़ी मंडी है। आप में से कितने लोग अब गेस कर सकते हैं शहर का नाम क्या होगा?
Winnipeg, very good, Winnipeg शहर है। कौन सा है? विनीपेग शहर है। झील भी है विनीपेग से और शहर भी है। इसे दुनिया में सबसे ज्यादा गेहूँ होता है। अब ध्यान दीजिए, कनाडा में भी जितने शहर है ना, बड़े बड़े शहर, वो इसी झील के पास है सब। बताइए, ओटावा इसका राजधानी है कनाडा की। मॉन्ट्रियल क्या चीज है? मॉन्ट्रियल अंतर्राष्ट्रीय उड्डयन संगठन का मुख्यालय है। जहाज का जो भी नियम कानून बनेगा यहीं से बनेगा, पूरी दुनिया यहीं से कंट्रोल करती है इस चीज को, मॉन्ट्रियल से ही बनाया जाता है। समझ में आ गया कि नहीं? ओंटारियो, देखिए, टोरंटो, ओटावा, मॉन्ट्रियल, ये कनाडा के तीन सबसे बड़े शहर है, सब यहीं पर है, सब इसी झील के आसपास। क्योंकि इंसान को सबसे जरूरी चीज क्या होती है? हमें चाहिए पानी, क्योंकि हवा की तो कमी नहीं है, पृथ्वी पे जहां भी रहेंगे हवा, कमी है पानी की। तो जो इंसान पहले बसा था वो पानी के किनारे ही बसा था, और वही धीरे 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 जाके बड़ा शहर बन गया। इसलिए कोई भी बड़ा शहर देखिए, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि उसके पास से कोई बड़ा समुद्र या फिर कोई बड़ा नदी ना गुजर रही हो। आप कानपुर लीजिए, लखनऊ लीजिए, दिल्ली यमुना नदी ले लीजिए, जितने भी बड़े शहर हैं उनके आसपास से कोई ना कोई आपको नदी का जगह मिलेगा। 90 परसेंट ऐसा ही देखा जाता है। चाहे कलकत्ता देख लीजिए, मुंबई देख लीजिए, यहाँ तो पूरा साक्षात समुद्र है सब वहाँ पर। तो क्योंकि इंसान को पानी चाहिए होता है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? विनीपेग झील, हाँ हाँ, वाटर चाहिए, वाटर, विनीपेग झील। ये बड़का खाई कौन सा है? ये बड़का वाला खाई कौन सा है? बड़का वाला खाई, बड़का खाई, हडसन की खाई, हडसन की खाई। एक तो कह रहा है कि सर तो बिहार में आके कहीं नहीं बसा सर, यहाँ तो पूरा बाढ़ आ जाता है। <laughs> यार बाढ़ भी एक बहुत बुरी समस्या है, और बिहार में बाढ़ आता है ना क्योंकि वहां पे किसी को कोई मतलब नहीं है। वहां पे जाति की राजनीति इतनी भयानक है ना कि आप कितने भी पढ़े लिखे हैं, कितना भी कुछ भी है, वहां अध बदा के वोट उसी को देगा सब जिस जाति का है सब वहां पर। अब आप बताओ यार, पुष्पम प्रिया चौधरी, हम किसी की भलाई बुराई थोड़ी कर रहे हैं, कम से कम वो तो बहुत पढ़ी लिखी थी यार, उसके पार्टी के लोग भले नहीं जीते, कम से कम उसको तो जिता देना चाहिए। क्या इन दो मतलब अनपढ़ नेताओं से ज्यादा वो नहीं थी क्या? लेकिन नहीं, क्योंकि उसको जाति वाला चीज नहीं मिल पाया था। हम बिहार में जाएंगे चुनाव लड़ने, हमरा हरा देगा सब। <laughs> ऐसा थोड़ी है कि हम नेताओं का, हमको हमको क्या मतलब है भैया, हमको नेताओं वाली जो पैसा चाहिए, सैलरी चाहिए, वो सब हम कुछ नहीं लेंगे। आप ही लोग से फीस है, आप ही लोग को पढ़ा के हम जा सकते हैं, लेकिन हम हार जाएंगे, इसलिए बिहार का विकास नहीं हो पाता है। आगे बढ़े, यहाँ समझ में कि हडसन की खाड़ी है। कौन सी खाड़ी? हडसन की खाड़ी। चलिए थोड़ा सा इनको नीचे करते हैं। यह है ना हडसन की खाड़ी। अब देखते हैं हम लोग हडसन की खाड़ी के बाद। ये वाला द्वीप कौन सा है? ये वाला आइलैंड का नाम। द्वीप का नाम बताएँगे। ये द्वीप का नाम ग्रीनलैंड है। कुछ लड़कों का कहना था, सर, डेविस की ज, बफिन की खाड़ी ज़्यादा चौड़ी है। तो भैया बफिन की खाड़ी जो है डेविस जल संधि सबसे चौड़ी जल संधि है। ये दुनिया की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? डेविस जल संधि। लेकिन ये चैनल नहीं है क्योंकि बीच बीच में पहाड़ है। चलिए यहाँ बताएँगे चुंबकीय ध्रुव कहाँ पर है? क्वीन एलिजाबेथ द्वीप पर क्या है? पृथ्वी का चुंबकीय उत्तरी अक्ष है। ये कौन सा जगह है? अलास्का है। कौन सा जगह है? अलास्का है। अलास्का को किससे खरीदा गया था? अलास्का को अमेरिका ने रूस से खरीद लिया था। आप में से ये कितने बता सकते हैं कि अलास्का का ये निचला भाग क्या कहलाता है? अलास्का का ये निचला भाग क्या कहलाता है? अलास्का का ये निचला भाग क्या कहलाएगा? अलास्का का निचला भाग जो दिखा रहे हैं वो क्या कहलाएगा वो? Aleutian, very good. Ayush Srivastava ji Aleutian कहलाता है, वेरी गुड। अलूशियन कहलाता है, अलूशियन, वेरी गुड, अलूशियन कहलाता है, अलूशियन कहलाता है। चलिए आपने तो हर चीज लगभग लगभग बता दिया। यहां बताइए तो ये जगह कौन सा है? जगह कौन सा है वो? अमेरिका का ही है। जगह बताइए, अमेरिका का जगह है। हवाई द्वीप है। प्रशांत महासागर का चौराहा किसे कहा जाता है? हवाई द्वीप। प्रशांत महासागर का चौराहा है हवाई द्वीप। इतना समझ में आ गया आप लोग को? अब हम आपको देखिए, हम ये पढ़ा भी दिए, रिवाइज भी करा दिए, ये पढ़ा भी दिए, रिवाइज भी करा दिए। कल हम आपको, सुनिए ध्यान से, सुनिए पहले पूरा, कल हम आपको ऑस्ट्रेलिया पढ़ाएंगे। कल पढ़ाएंगे कौन सा? ऑस्ट्रेलिया। और रिवाइज कराएंगे एशिया को। तो कल आपको एशिया अपने से पढ़ के आना है, ऑस्ट्रेलिया हम खुद पढ़ाएंगे। कल हम आपको एशिया पढ़ के आना है, ऑस्ट्रेलिया हम खुद पढ़ाएंगे। तो याद रखिए बबुआ, कल कौन पढ़ के आएंगे आप लोग? एशिया पढ़ के आइएगा। एशिया से हम क्वेश्चन पूछेंगे। एकदम दिल खुश हो गया जैसे आप लोग ने कैसे बनाया है एसी, ये सब चीज़ों को बताया है, ऑस्ट ये सब एकदम दिमाग पे बैठा लेना। अब आपसे कोई पूछेगा जापान तो इधर खोजेंगे जापान जापान जापान, तो अपने से दिमाग उनने चल जाएगा। अब मान लीजिए यहाँ नेपाल है, आपसे कोई कहते हैं अच्छा ये बताओ अर्जेंटीना कहाँ है, तो कहेगा ओह my God Nepal के बगल में अर्जेंटीना, भूटान, अरे तरीके तो बंग, ऐसा करिएगा। सोचा एक बार बोले अर्जेंटीना तो सोचा इधर है, यहाँ पर दिमाग एकदम स्किन टच हो जाना चाहिए। समझ में आया कि नहीं? लड़कियों को समझ में आ रहा है? अरे लड़कियों को समझ में आ रहा है तो यस बोलो लो। पता नहीं लड़की सबको समझे में नहीं आ रहा है।
हाँ समझ में आ रहा है। चलो ठीक है, बढ़िया है। तो कल हम लोग एशिया पढ़ेंगे, आज के लिए इतना ही। ठीक है, आज के लिए इतना ही। समझ में आ रहा है ना, नक्शा में बहुत मजा आता है पढ़ने में। कल एशिया पढ़ा देंगे।